दोस्तों, आज हम शेयर कर रहे हैं lauki की एकदम नई मज़ेदार सब्जी की रेसिपी। इन्हें बनाने का तरीका यूनिक है और खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं। तो इसके लिए हमने एक छोटी lauki ली है, वजन में ये 250 ग्राम है। कच्ची lauki लीजिएगा जिसमें बीज कम हो। तो सबसे पहले lauki को हम छील लेंगे और छीलने के बाद हमने lauki को धुल ली है। अब एक फोर्क लीजिए और फोर्क से lauki को पिक कर लीजिए। lauki को हमने सभी तरफ से गोद ली है। अब lauki काली न पड़े तो इसके लिए हम इनके ऊपर नमक लगा देंगे। अब चाकू से lauki को बीच से काट लीजिए जिससे इन्हें पकाने में आसानी हो। अब पीलर या चाकू ले लीजिए, इससे lauki के बीच वाले हिस्से को निकाल दीजिए जो सॉफ्ट होते हैं। lauki के दोनों तरफ से हम ये सॉफ्ट वाला भाग निकाल लेंगे जिससे lauki के बीच में होल हो जाए। तो देखिए इस तरह से हमने lauki में एक पतला सा होल कर लिया है। दोनों lauki को हम इसी तरह से तैयार कर लेंगे और जो lauki का ये सॉफ्ट वाला भाग है ना, उसका भी इस्तेमाल हम इस सब्जी में करेंगे। यहाँ पर मैंने एक चौथाई कप चने दाल को तीन से चार घंटे भिगो कर ली है। ये अच्छे से फूल गए हैं। अब एक मिक्सर जार लेंगे, इसमें डालेंगे दो हरी मिर्च, दो लहसुन की कलियां और ये भिगोई हुई चना दाल। दो चम्मच चना दाल को हमने बचा ली है, इनका इस्तेमाल हम बाद में करेंगे। अब हम इसमें lauki के बीच वाले हिस्से को भी डाल देंगे। इससे चना दाल भी आसानी से पिस जाएगा और पानी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो देखिए इनका हमने पेस्ट बना लिया है। अब हम इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच हल्दी और आधा छोटा चम्मच नमक। इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर ये गीले हो रहे हों तो इसमें थोड़ा सा बेसन ऐड कर लीजिएगा। अब lauki लीजिए और lauki के अंदर ये चना दाल का पेस्ट डालिए। नीचे की तरफ से पकड़ लीजिएगा जिससे ये निकले नहीं। इस तरह से भरने के बाद उंगली से बराबर कर लीजिएगा और ये देखिए अच्छे से ये मैंने मसाला भर दिया है। दोनों lauki हम इसी तरह से बनाकर तैयार कर लेंगे। अब गैस पर पैन रखिए और इसमें डालिए एक चम्मच तेल। तेल को पैन में फैला लेंगे और इसमें हम ये lauki के पीसेस डाल देंगे। अब इनको ढककर तीन से चार मिनट तक मीडियम फ्लेम पर पका लीजिए। एक तरफ से पकने के बाद इन्हें दूसरी तरफ पलट लीजिए और एक बार और ढककर पका लीजिए। अब इनको एक से दो बार उलटते पलटते हुए फ्राई कर लीजिए जिससे अंदर का जो पेस्ट है वो जम जाए। सभी तरफ से ये अच्छे से फ्राई हो गए हैं तो हम इन्हें निकाल लेंगे और इसी पैन में हम डालेंगे एक बड़ा चम्मच तेल। तेल गरम हो जाने पर आधा छोटा चम्मच जीरा डालेंगे और जीरा चटक जाए तो हम इसमें प्याज डाल देंगे। एक प्याज को हमने बारीक काट कर ली है और प्याज सॉफ्ट हो जाने पर हम इसमें एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। हल्का भून लेंगे जिससे इनका कच्चा फ्लेवर निकल जाए।
एक से दो मिनट बाद हम इसमें टमाटर डाल देंगे। तो एक टमाटर को हमने कद्दूकस करके ली है, चाहे तो टमाटर की प्यूरी बनाकर ले लीजिए। टमाटर प्याज जल्दी गल जाए तो इसके लिए हम इसमें एक चम्मच नमक डाल दे रहे हैं और मिक्स करने के बाद हम इन्हें ढक कर दो से तीन मिनट तक पका लेंगे। दो मिनट हो गए हैं तो हम इसमें कुछ मसाले डालेंगे। एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटा चम्मच हल्दी और एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर डाल दीजिए और साथ में जो हमने चना दाल बचा कर रखा था ना, वो डाल देंगे। अब हम इसमें दो चम्मच पानी डाल रहे हैं, जिससे मसाले जले नहीं और चना दाल अच्छे से गल जाए। तो इन मसालों को मिला लीजिए और ढक कर तीन से चार मिनट तक पका लीजिए। चार मिनट हो गए हैं तो हम चेक कर लेते हैं, चना दाल सॉफ्ट हो गए हैं और मसाले भी भुन गए हैं। तो हम इसमें एक गिलास पानी डाल देंगे और गैस का फ्लेम मीडियम करके ग्रेवी में उबाल आने देंगे। इधर देखिए lauki ठंडे हो गए हैं तो अब हम इनको काट लेंगे। इनको हम इस तरह से गोल गोल काट रहे हैं आधी इंच की मोटाई में और देखिए अंदर जो हमने मसाले भरे थे ना, वो अच्छे से सेट हो गए हैं। तो इसी तरह से सारे lauki को हम काट कर तैयार कर लेंगे। अब देखिए इधर ग्रेवी में उबाल आ गया है तो हम इसमें आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर डाल रहे हैं। इनको अच्छे से मिक्स करेंगे और अब हम इसमें ये lauki के पीसेस डाल देंगे। lauki लगभग 80% तक कुक हो चुकी है। तो सारे पीसेस डालने के बाद हम इन्हें ढक कर तीन से चार मिनट तक और पका लेंगे, जिससे lauki थोड़ी और सॉफ्ट हो जाए। और ये देखिए lauki की बहुत ही ज़बरदस्त सब्जी बनकर तैयार है। थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालिए और इनको सर्व करिए रोटी, पराठे या चावल के साथ। बहुत ही मज़े की रेसिपी है, ट्राई करिए फ्रेंड्स और कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अच्छी लगी तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए हो तो नई नई इनोवेटिव रेसिपी देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।